नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि एलोसोन एच्टी क्रीम का उपयोग किन कंडीशन में किया जाता है एलोसोन एच्टी क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और एलोसोन क्रीम की वजह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि एलोसोन क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडीशन में एलोसोन एच्टी क्रीम को लगाना रेकमेंडेड नहीं होता है एलोसोन क्रीम का उपयोग चेहरे पर दाग, धब्बों, निशान वजहाईयों को हटा लगाने के लिए किया जाता है आखों के नीचे काले घेरे होने पर यानि डार्क सरकल्स होने पर भी इलोसौन क्रीम का उपयोग किया जाता है इलोसोन क्रीम त्वचा पर दाग-धब्बों और डार्क स्पोट्स को हटा कर त्वचा के रंग को साफ वगोरा करती है इसके llegar दावा डर्मेटाइटिस और मेलाजमा की समस्या होने पर भी एलोसोन क्रीम का उपयोग किया जाता है। मेलाजमा होने पर वचा पर काले रंग के पैच हो जाते हैं, जो शरीर में हार्मोनल बदलाव या सूरज की धूप की वजह से भी हो सकते हैं। मेलाजमा की समस्या सबसे ज्यादा महिलाओं में होती है, लेकिन मेलाजमा की समस्या पुर्षों में भी हो सकती है। एलोसोन क्रीम का उपयोग महिलाएं बपुरुष दोनों ही कर सकते हैं। दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना नख भूले। अब हम डिसकस करेंगे की एलोसोन क्रीम को कैसे लगाना रेकमेंडेड होता है। एलोसोन क्रीम को दिन में एक बार और रात को सोने से पहले लगाना रेकमेंडेड होता है। एलोसोन क्रीम को रात को सोने से कम से कम 30 मिनट पहले लगाना चाहिए। एलोसोन क्रीम को लगाने से पहले आपको अपने चेहरे वा हाथों को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। आप अपने चेहरे को फेस वाश या साबुन की मदद से भी धो सकते हैं। और उसके बाद चेहरे वा हाथों को अच्छी तरह सुखाने के बार एलोसोन क्रीम की एक पतली लेयर प्रुभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगानी चाहिए. और एलोसोन क्रीम को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए. एलोसोन क्रीम को आख मुह और नाख के किनारों के पास लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है. इसलिए एलोसोन क्रीम को आख मुह और नाख के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए. अब हम दिसकस करेंगे कि एलोसोन क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में एलोसोन क्रीम को लगाना रेकमेंडेड नहीं होता है जब तक आप एलोसोन क्रीम को लगा रहे हैं तब तक आपको दिन के समय में सूरज की धूप में जा का रिस्क अधिक हो जाता है अगर आपको किसी कारणवर्ष धूप में जाना भी पड़ता है तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्र सप्ताह से अधिक एलोसोन क्रीम को लगाना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए आच सप्ताह से अधिक एलोसोन क्रीम को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लगाना चाहिए त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर या त्वचा पर कोई घाव होने पर एलोसोन क्रीम को घाव के आसपास नहीं लगाना चाहिए, बार-बार या लंबे समय तक आपको एलोसोन क्रीम को आखों के नीचे या आखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि एलोसोन क्रीम के अंदर स्टेरोइड्स होता है, और एलोसोन क्रीम को बार-बार या लंबे समय तक आखों के एलोसोन क्रीम को आखों के नीचे या आखों के आसपास लगाने से बचना चाहिए। अगर आपको एलोसोन क्रीम या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है, तो आपको एलोसोन क्रीम को नहीं लगाना चाहिए। और इसके बारे में आपको डॉक्टर को भी पताना चा अगर आपको एलोसोन क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में जलन, खुजली या रेड में ज्यादा होती है या लंबे समय तक बनी रहती है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। एलोसोन क्रीम का उप्योग लंबे समय तक यानी कई महीनों तक करने से त्वचा पतली हो सकती है और त्वचा का कलर डार्क भी हो सकता है इसलिए बार बार बिना डॉक्टर की सलाह के एलोसोन क्रीम को नहीं लगाना चाहिए और एलोसोन क्रीम को केवर उतने समय तक ही लगान चाहिए जिन्तने समय के लिए आपके डॉक्टर ने एलोसोन क्रीम को लगाने की सलाह दी है कुछ लोगों में एलोसोन क्रीम को लगाने के बाद त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बन कर उतर सकती है और एलोसोन क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में अस्थाई तोर पर सूखापन हो सकता है अगर आपको तवचा में सूखापन ज्यादा होता है तो आपको सुभा उठने के बाद अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से धो लेना चाहिए और उसके बाद आप वैसलीन या कोई अन्य मॉस्टराइजर क्रीम लगा सकते है ताकि आपकी तवचा में सू प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए एलोसोन क्रीम का उप्योग करना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को एलोसोन क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉ इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.